हेलो स्टुडेंट्स लेल्कम टो और चैनल स्टुडेंट्स आज हम करेंगे उक्डान इंक्रीच्ट्पॉक फॉर च्लास 7 और उडान इंग्लिच्ट्पॉक made में हम करेंगे वर्पिंट सेवन्टीन और लेसेन है आपका फायर फ्रेंड तो चलिए स्टार्ट करते हैं वर्क्षीट 17 एक्रिविटी वन एक्रिविटी वन तो जो अंटरलाइन वर्ड है उसका आपको अपोजिट या अन्टॉनिम लिखना है तो फर्स्ट है माई सिस्टर इस गॉइंग तो स्कूल मेरी बहन स्कूल जा रही है option A coming, option B sleeping, option C calling, option D singing तो going का जो अपोजिट या अन्टॉनिम होगा वो होगा coming, A option coming right है second he laughs at my jokes वह मेरे चुटकुलों पर हसता है options हैं A weeps, B sleeps, C angry, D help तो laughs का मतलब हसना और अपोजिट हो जाएगा रहना याने weeps तो A option weeps जो है वो राइट है, अब थर्ड है, the day was cold and dark दिन जो था वो ठंटा था और डार्क था, तो इसका अपोजिट तो घूमना है आपको, A rain, B night, C soft और D bitter, तो D का अपोजिट हो जाएगा night, तो यहाँ पर B option जो है, right है, तो इसका हो जाएगा, the night was cold and dark, B option night is right अब फॉर्थ वन, the math test was very difficult, option A sharp, option B hard, option C easy, option D bitter math का test बहुत difficult था, इने कठिन था, तो difficult का अपोजिट हो जाएगा easy, option C correct है, फिफ्थ है, I like cold drinks, मुझे cold drinks पसंद है, तो option A slow, option B hot, option C dry, option D short, तो cold का जो अपोजिट हो जाएगा hot, तो B option right है, शिक्स्त में है, शालू lost her pen yesterday, शालू ने अपना pen कल खो दिया, option A found, option B spoil, option C close, option D break, तो lost का अपोजिट हो का found, जो A option found right है, 7th है, the fat cat could not run fast, A thin, B black, C happy, D sad, तो fat का अपोजिट हो जाएगा thin, 8th है, my teacher was happy to see me, मेरा teacher यानि मेरा अध्यापक मुझे देख कर प्रसन हुआ, तो A sad, B surprise, C glad और D calm, तो happy का अपोजिट होगा sad, यहने उदास, sad का मिनिंग होता है, उदास और happy का मतलग होता है, प्रसन, तो यहाँ पर हमने जो है opposite words की है, अब चलते हैं, हम activity two पर, activity two, first है, write down the word that has the opposite meaning, box में दे रखे हैं cold, small, bad, fast, full, old, short, false, friend, तो first में आपको hot दे रखा है, तो इसका budget होजाएगा cold, second में big दे रखा है, तो इसका budget होजाएगा small, third में slow दे रखा है, तो इसका budget होजाएगा fast, 4th में happy दे रखा है इसका बोजिट हो जाएगा sad, 5th में new दे रखा है इसका बोजिट हो जाएगा old, 6th में empty दे रखा है इसका बोजिट हो जाएगा full, 7th में fast दे रखा है इसका बोजिट हो जाएगा slow, 8th में tall दे रखा है इसका बोजिट हो जाएगा short, 9th में true दे रखा है इ इसका बोजिट हो जाएगा फ्रेंड तो अभी हमने जो भी लिखें हैं वो सारे बोजिट मिनिंग लिखें हैं एक बार मैं सभी को रीड कर देता हूं कोल्ड हॉट स्मॉल विख फास्ट स्लो सेड हैपी ओल्ड नियू फुल एम्टी स्लो फास्ट शॉर्ट टॉल फाल्स ट्रू प्रेंड अनिमी यह सारे जो हैं अब चलते हैं हम सेकंड पर लिखेंग अनिमीं तॉल उल्ड swingsित ईड विखेंट तो लुण क्मीं खेंड और यह स्वास्ट शुल पिए भी हैैजकिन कंड 5 जिए विखेंगी में सेवն। तो आ लो asse 5 बी वीक, सी थिन, डी डाउन, ई सेड और एफ डर्टी और जी फुल, तो यहां पर आप देखें, क्लीन याने साफ सुत्रा तो अपोजिट हो जाएगा डर्टी याने गंदा, फैट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् तो यह पर फिर बदाएता हूं clean match होगा dirty से, cold match होगा hot से, fat match होगा thin से, strong match होगा आपका weak से, up match होगा down से, happy match होगा z से और push match होगा pull से, अब है आपका activity 3, matching synonyms and antonyms, synonyms और antonyms को match करना है, look at the words in the first column, words को देखो first column में, और write synonyms and antonyms for each, और पत्ते के लिए synonyms और antonyms लिखे हैं, अब है use the words given in the cloud below, नीचे cloud में words दे रखे हैं ये, इनको use करना है, और वो भरने है, synonyms और antonyms के column में, ये आपको word given है, old, tiny, and, glum, easy, big, ये first column में जो word given है, इनके आपको synonyms और antonyms लिखने हैं, और वो synonyms और antonyms आपको यहां मिलेंगे, cloud में, यहीं से मैंने लिखे हैं, तो old का synonyms होगा aged, और antonyms होगा new, tiny जो word है, इसका synonyms होगा small, और antonyms होगा huge, and जो है, इसका synonyms होगा finish, और antonyms होगा start, glum जो है, इसका synonyms होगा sad, और antonyms होगा happy, easy जो है, इसका synonyms होगा simple, और antonyms होगा hard, big जो word है, इसका synonyms होगा huge, और antonyms होगा little, Synonyms याने समाना अर्थक्षप और Antonyms याने विप्रीदा अर्थक्षप याने अपोजिट वर्ड्स अब चलते हैं हम एक्टिविटी फोर की तरफ रिप्लेस्ट सिनोनिम्स वर्ड्स सिनोनिम्स वर्ड्स को रिप्लेस करो Find out and replace the synonym अंडरलाइन वर्ड्स Find out करो और रिप्लेस करो synonym अंडरलाइन वर्ड्स को तो फस्ट है शालू वाज ग्लम विकॉश्ट नॉट गो टो टो पार्टी तो ग्लम का मतलब होता है उदास शालू उदास थी क्योंकि वो पार्टी में नहीं जा सकी थी तो ग्लम का मतलब होता है उदास तो ए सेड, बी ग्लैड, सी हैपी, डी टायड तो ग्लम का जो है सिनॉनिम हो जाएगा सैड याने उदास सेकंड है वे पार्क की सुन्दरता को देखकर अमेजड हो गई इसको महरान भी कह सकते हैं और प्रसन भी कह सकते हैं वैसे यहाँ पर हैरान ही होता है तो ए प्लीजड, बी डिसपॉइंटड, सी शेड और डी डिप्रेस्ट तो यह मैच हो रहा है प्लीजड से तो से नॉनिम हम यह मानेंगे अमेजड का प्लीजड क्योंकि इसमें डिसपॉइंट निराश की कोई बात नहीं है सैड उदास की कोई बात नहीं है तो प्रेस्ट परेशानी की कोई बात नहीं है तो प्लीजड आएगा यह ऑप्शन राइट है थर्ड है दर कास्टल लुक्ट अनॉर्मस इन दा बैक्ग्राउंड कास्टल होते है किला और बैक्ग्राउंड यानि पार्शो गोमी में वो विशाल दिखाई देता था अनॉर्मस ए वेरी बिग बी स्लोव सी मिक्स्टप और डी मॉव तो वेरी बिग यहां पर होगा तो पर क्लास में कि स्क्रीम कर रहा है कि अ चीफ रहा है तो ए शाॉटिंग बी अफ्रेड सी स्लीपिंग और डी हेपी कि स्क्रिमिंग का मतलब चिलाना थो ए शाॉटिंग यहां पर आएगा पारेद यानि PM सोना हेपी क्रसंद इनका मेंनिंग नहीं है तो screaming का जो similar meaning है वो है shouting अब है बीट के synonym draw a line to connect the words on the left with their synonyms अब यहाँ पर जो है हमें synonyms को match करना है आपस में तो neat का मतलब साफ सुत्रा तो यह match होगा clean से clean का meaning भी साफ सुत्रा होता है प्रिटी याने सुंदर तो यह beautiful भी सुंदर होता है तो pretty match होगा beautiful से large का मतलब होता है विशाल तो यह match होगा use से, use का मतलब भी विशाल होता है simple याने साधारन surl तो यह easy, easy, aas herum्योगा sip याने विमार तो यह ill से मैच होगा, ill का मतलब भी विमार होता है क्राई रोना तो यह मैं चोगा वीप से वीप का मतलब की होता है रोना तो नेट क्लीन प्रेडे ब्यूटिफुल लार्ज यूज सिंपल इजी सिंख इल और क्राई वीप तो यह हमने जो है लाइन को ड्रॉ कर लिया है ताकि हम से नॉनिम्स को जो है करेक्ट कर सकें तो करें थैंक यू